बस thank you ही बोलती हूँ हर साल कि जो भी आपने दिया है, जि, जो जिन लोगों से मिलाया है, जो जीवन में है, जो भी आपने दिया है, जो क्वारंटीन हो रखे थे सब, हमारी बिल्डिंग सील थी, बस मैं और रवीश हम आए और बस मूर्ति की स्थापना की और हम चले गए।
Hello welcome to TellyMasala. मैं हूं फैजान और मेरे साथ में है इस वक्त आप सबकी फेवरेट प्राची और हम सब की फेवरेट मुग्धा। वेल मुग्धा, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका TellyMasala में।
Thank you, नमस्ते। और आप इतने अच्छे दिन आए हैं घर पे, पता है आज क्या है? आज गणपति बाप्पा घर आए हैं। <laughs>
वेल बप्पा तो घर पे आए ही हैं। जब क्या घर का माहौल हो जाता है और वाइब हो जाता है जब बप्पा घर में आते हैं?
एक्चुअली ना, अ, मैं एक्चुअली, अ, साल का ये एक दिन ऐसा होता है जो वाइब की आप बात कर रहे हैं, वाइब ऐसी हो जाती है कि आपकी सारी थकान मिट जाती है।
जी जी।
मैं अभी कह रही थी मेरे दोस्तों से कि मैं दो दिन से मैं सोई नहीं हूँ, लेकिन ना फील ही नहीं हो रहा है, उल्टा एनर्जी और अलग है, वाइब अलग है, हम फुल एनर्जी के साथ, क्योंकि बापा आए हैं। I think उन्होंने ऐसे माहौल बनाया है, कहते मैं आया हूँ, ये सब नहीं चलेगा, खुश रहो, वो होता ही है। सो वाइब बहुत अच्छी है, बहुत फेस्टिव है और बहुत मज़ा आ रहा है। लेकिन आज विसर्जन का दिन है और आप विसर्जन पे आए हैं, तो थोड़ा सा ऐसे लग रहा है कि बापा के जाने का समय आ गया है। <laughs>
अच्छा, तो ये बताइए कि क्या क्या पकवान आपने बनाए हैं इस बार बप्पा के लिए और कितनी मोदक आपने खाई हैं?
<laughs> एक्चुअली, uh, हमारे यहाँ पे उकड़ी से मोदक एक डेलिकेसी होती है, जो एक्चुअल मोदक होते हैं, जो पेड़े के फॉर्म में मोदक होते हैं वो उसको मोदक नहीं बोलते, वो पेड़ा ही होता है। सो उकड़ी से मोदक जो है वो यस हमने कल बनाए थे, कल चतुर्थी थी, तो 21 मोदक का जो, uh, भोग कहते हैं हम, नैवेद्य कहते हैं उसे, वो हम बापा को ऑफर करते हैं क्योंकि बापा के फेवरेट है। सो वो 21 तो बनाए ही थे, लेकिन I think मैंने बहुत खाए होंगे, मैंने कुछ 10 तो खा ही लिए होंगे। <laughs> सच में खाए, यस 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 यस।
दस दस खा लिए आपने?
हमारी तो कंपटीशन लगती थी पहले कि कौन ज़्यादा खाए।
और आपने और और आपने ना काफ़ी एक नया सा नाम बताया है, मैं चाहूँगा दर्शकों को आप थोड़ा वो बताएं बनते कैसे हैं वो?
उकड़ी से मोदक it's actually, uh, बहुत हेल्दी चीज़ होती है, ये सबसे बड़ी बात है। ये स्वीट ऐसा है जो बहुत हेल्दी है क्योंकि इसमें 3 या 4 चीज़ें होती है। खुद चावल का आटा, घी, गुड़ और, um, coconut, that's the only thing. तो चावल के आटे का कवर होता है, अंदर कोकोनट और घी रहता है, जिसको ड्राई फ्रूट्स पसंद है वो भी डाल सकते हैं। हम, हम सिंपल बनाते हैं, that's it. और वो स्टीम करके बनाते हैं ना, इसमें कोई तेल है ना कोई मसाला है ना कुछ है, इतना सिंपल और इतना अच्छा लगता है कि मैं आपको नहीं बता सकती शब्दों में।
आप खुद बनाते हैं कि मम्मी बनाते हैं?
मम्मी बनाती है, मम्मी, यस यस। <laughs>
और अगर बप्पा की अगर हम बात करें तो आज तो बप्पा जा रहे हैं, क्या दिल में आपके चल रहा है?
uh, दिल में बहुत ही मिक्स्ड फीलिंग आ रही है।
और क्या हो जाता है मतलब कि मतलब जिस दिन हम बप्पा को लेकर आते हैं तो हम बड़े शोर और जोश और और मतलब एकदम एक्साइटमेंट के साथ में लेकर आते हैं। जब बप्पा जाते हैं तो कहीं ना कहीं आंखों में थोड़ी वो नमनेस आ जाती है और हम आपकी आंखों में वो देख पा रहे हैं कि आप इस वक्त कितना इमोशनल हैं,
डेफिनेटली। अभी अभी तो मैं घर पे हूँ, शायद हम विसर्जन पे चले तो आप देखेंगे। मैं हर साल ना डिसाइड करती हूँ कि ऐसे बच्चों की तरह इमोशनल नहीं होना है, बापा को बहुत बड़े लोग की तरह अच्छे से, बट वो नहीं हो पाता because ऐसे लगता है कि आ ही जाता है, ऐसे लगता है कि हमारे दिल से कोई चीज़ निकाल के जा जा रही है, जबकि हमें पता भी होता है कि ऐसा नहीं है, बापा तो हम हर जगह है, हमारे साथ है, but that thing that that thing like that child within us वो मानता नहीं, बोलता नहीं मुझे मूर्ति के फॉर्म में बापा सामने चाहिए, तो वो होता है।
आंखों में आंसू आ ही जाते हैं।
<laughs>
और क्या खास तैयारी आप करनी शुरू कर देती हैं जब भी बप्पा आने वाले होते हैं?
बहुत बहुत ज़्यादा हम डेकोरेशन की तैयारी सबसे हम ना डिस्कस करते हैं, मी, my brother, my sister in law, हम लोग सब डिस्कस करते हैं क्या करें इस साल, क्या करें, क्या कलर करें, ये करें, तो हम वही डिसाइड करते हैं। लेकिन हमारा एक ही, हम एक ही इस पेज पे होता है कि इको फ्रेंडली तो रखना ही है, कि हमारे बापा भी इको फ्रेंडली है, हमारी मूर्ति मिट्टी की है, शाडू मिट्टी कहते हैं उसे, जो ऑथेंटिक जो शुरू की थी परंपरा, वो मिट्टी की मूर्ति होती थी, छोटी मूर्तियाँ होती, that's this मूर्ति। और हम डेकोरेशन भी रियल जितना हो सके रियल यूज़ करते हैं, कोई इसमें पर्यावरण को हानि पहुँचाने की चीज़ नहीं। ये सब करके हम कलर्स डिस्कस करते हैं, बहुत मज़ा आता है, एक ग्रुप बनाते हैं और ये रेफरेंसेस ढूंढते हैं और हम सब मिल के एक एक चीज़ हमने खुद बनाई है। सो we do that.
ये इस बार मूर्ति आपने बनाई है, डेकोरेट, थोड़ा बताएंगे इस बारे में, थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहेंगे कि आपने, क्योंकि बहुत अच्छा थीम दिख रहा है हमें, सारी चीज़ें आपने जो लगाई हुई हैं, एक एक इवन रंगोली की अगर हम बात करें तो क्या सोचकर आप ये सब प्लान करती हैं?
नहीं मूर्ति नहीं, डेकोरेशन, मूर्ति तो लाई है। सोचते हैं मतलब हम आ, सब जो डिसाइड होता है ना, सबको जो चीज़ पसंद आती है हम कलर वो डिसाइड करते हैं, इस बार हम येलो और वो करें, तो हम हमें हमने एक परमानेंट फ्रेम जैसी बना के रखी है, अगेन वो लकड़े की है तो उसमें कोई थर्मोकॉल या कुछ यूज़ नहीं है। फिर हम रियल फ्लावर्स जितने लेके आते हैं और बस सजाते जाते हैं, और कभी कभी बनते बनते कुछ अलग ही बन जाता है, हमने कभी कुछ डिसाइड नहीं किया तो बोले ये तो अच्छा लग रहा है, ये रख देते हैं।
इस बार इस बार वो क्या एक ऐसी चीज़ है जो आपने प्लान नहीं की थी लेकिन प्लान के बाहर जाके वो चीज़ हो?
इस बार एक्चुअली जो बैकड्रॉप में लड़ियाँ लग रही है ना, हम किसी और चीज़ के लिए लाए थे वो, और पीछे हम फूलों की ही लगाने वाले थे, पर ऐसे ही लगा के देखा कि यार ये अच्छा लग रहा है तो यही रखते ही नहीं रखते हैं, सो ऐसे हो जाता है।
एंड रवीश के क्या सजेशंस होते हैं जब भी बप्पा आते हैं, वो वो कितनी मदद करते हैं आप
वो अभी तो शूट पे है तो अभी नहीं कर पाए, but of course every year he also comes and मेरी श्रद्धा इतनी है बापा को, so he knows that and he is always with me, you know Bappa. Lockdown मुझे एक याद है, लॉकडाउन का ऐसा एक टाइम था जब uh, सब नहीं आ पा रहे थे, बिल्डिंग सील हो रही थी और गणेश चतुर्थी एक ऐसा साल था जो मैं ठीक से नहीं मना पाई। मुझे अभी भी याद है घर पे क्वारंटीन हो रखे थे सब, हमारी बिल्डिंग सील थी, बस मैं और रवीश हम आए और बस मूर्ति की स्थापना की और हम चले गए। But that I think that's the saddest year for me because जितना बापा के लिए मैं करना चाहती थी वो नहीं कर पाई, but that is the only memory I have of that year. And बस बापा को यही कहूँगी कि ऐसा समय कभी ना लाए, जो सीख देना चाहते थे आप मिल गई है सबको, बस हम ध्यान रखेंगे, अपना ध्यान रखेंगे, अपनों का ध्यान रखेंगे और हम प्यार से रहेंगे, तो आप ऐसे वापस <laughs> हमें कुछ मत दिखाइएगा।
जब भी बप्पा को लेने जाती हैं आप, तो क्या एक चीज़ बप्पा के अंदर नोटिस करती हैं कि भाई मेरे वाले बप्पा में ना ये चीज़ ज़रूर होनी चाहिए?
एक्चुअली um, uh, मूर्ति की जब बात करें ना, मूर्ति हम चेंज नहीं कर सकते क्योंकि हमारी मूर्ति की एक ही स्टाइल रहती है, बस हम कलर्स थोड़े
और, और जिस तरीके से अभी आपने मुझे ऑफ कैमरा बताया था कि आप सौ साल से रख रही हैं, उसके पीछे की क्या कहानी है?
एक्चुअली हमारे घर आने के गणपति हैं जो हमारे मतलब ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर के ग्रैंडफादर, तो बाबा को सौ साल तक याद है, कह रहे थे उसके भी पहले से हैं, मुझे जितना याद है हंड्रेड हंड्रेड टेन ईयर्स तो हो चुके हैं। सो मेरे ख्याल से तब से ये परंपरा चलती आ रही है। और मूर्ति हम चेंज नहीं करते, पैटर्न एक ही, स्टाइल एक ही है, ये ब्राह्मणी मूर्ति कहते हैं इसे। बस हम जो पीताम्बर कहते हैं, मतलब जो धोती है उनका कलर हम चेंज कर सकते हैं, that is okay, we can't change the style. So इस साल हमने येलो धोती और रेड जो उनकी शॉल है वो वैसे लाए हैं हम बापा को।
और अगर इसकी हम बात करें तो बाकी सारे जो कास्ट हैं इस बार कृष्णा थोड़े मिस हो गए यहाँ पे आने में, उनके बारे में क्या कहेंगे? उन्होंने एक स्टोरी भी डाली है कि मेरी फैमिली मुझे मिस कर रही है।
यस, because हर साल अभी जब से हम जुड़े हैं सब साथ में, हमारा परिवार कुमकुम का, हर साल सारे के सारे लोग आते हैं, कोई मिस नहीं करता। इस साल कृष्णा की शूट, मतलब I don't know shoot कैसे हो गया, छुट्टी का हमें लगा था छुट्टी होने वाली है तो मुझे लगा छुट्टी होगी, बट फिर पता चला उसका शूट है और लेट पैकअप हुआ तो नहीं आ पाया। हम सब ने मिस किया, आपने देखा ही होगा सोशल मीडिया पे। तो हमारे आज इस, इस बार कुछ नए चेहरे भी जुड़े थे, जो नया परिवार है वो जुड़ा था, तो जितना the more the merrier, तो बहुत मज़ा आया।
एंड प्राची के साथ में अगर हम बात करें तो बप्पा अगर एक वरदान आपको दें और कुछ करना हो तो क्या करेंगे आप वो बदलाव से?
मैं इतना अगर एक वरदान दे तो मैं सच में बापा को ये कहूँगी कि बापा दुनिया से सारा क्लेश निकल जाए और दुनिया के हर इंसान के अंदर एक दूसरे के लिए प्रेम दे दे, क्योंकि हमें I think यही इसी की ज़रूरत है, अभी आवश्यकता है सिर्फ प्रेम की, और I think प्रेम से ही दुनिया कायम है।
एंड मुग्धा, कोई एक ऐसी कोई याद या कोई मेमोरी जो आप बताना चाहें जो बप्पा जिस दिन का उन जिस दिन उनका आगमन हो उस दिन आपको कोई गुड न्यूज़ मिली हो या आपने कोई उनसे कोई मन्नत मांगी हो और जो पूरी हुई हो, कोई चमत्कारी हो?
पता है, सच बोलूँ तो मैंने मैंने सच में आज तक मन्नत नहीं मांगी, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है बापा आप खुद ही एक आशीर्वाद है, खुद ही एक मन्नत पूरी होने की चीज़ है। तो मुझे लगता है मैं हर साल यही बोलती हूँ कि अगली ना नेक्स्ट ईयर प्लीज़ कम जल्दी जल्दी आना। ये पता नहीं मुझे पता होता है डेट क्या है अगले साल की, फिर भी बोलती हूँ एक अपने फीलिंग के लिए कि जल्दी आने वाले हैं बापा। बट बापा को मैं बस thank you ही बोलती हूँ हर साल कि जो भी आपने दिया है, जि, जो जिन लोगों से मिलाया है, जो जीवन में है, जो भी आपने दिया है, जो मेरे हिस्से का है वही मुझे मिलेगा। बट इतना प्रेम देने के लिए thank you. और मैं हमेशा इमोशनल होकर बापा से कहती हूँ कि बापा इसी तरह प्रेम बरकरार रहे, मुझे और कुछ नहीं चाहिए आपसे, आप रहे बस जीवन में। <laughs>
बचपन की कोई याद बताना चाहेंगे आप, जिस जब आप छोटी हुआ करती थी और आपने बताया कि मतलब जब मैं बहुत छोटी हुआ करती थी मैं तब से ही बप्पा के बप्पा को घर पे लेकर आ रही हूँ और उनकी स्थापना कर रही हूँ, उसके ऊपर बताइए कुछ, उस वक्त क्या घर का माहौल हुआ करता था और मम्मी डैडी का क्या रिएक्शन हुआ करता था?
एक्चुअली क्या है ना, मुझे सबसे पहले बचपन से याद इतना कि डेकोरेशन ये ऐसी चीज़ है जिसमें मुझे बड़ा मज़ा आता है खुद से। तो मुझे याद है स्कूल के दिनों से, मुझे अभी भी याद है मेरे मामा ने मुझे सिखाया था मंदिर कैसे बनाते हैं, तो हर चीज़ तभी हम थर्मोकॉल बहुत साल पहले यूज़ करते थे, अब काफ़ी सालों से नहीं कर रहे हैं। तो मंदिर वो थर्मोकॉल काटना, पिलर्स बनाना, वो नेट काटना, मतलब हर चीज़ मुझे अभी भी याद है हम करते हैं। तभी हम पुराने घर में थे, अभी दो दिन पहले हम उस घर में कुछ सामान रखने गए थे, तो मी एंड my brother हम नॉस्टैल्जिक हो गए कि यार हम यहाँ गणपति बाप्पा रखते थे यार, पता है कि, कितना अच्छा लगता था।
बट ऑफ कोर्स चेंज, चीज़ें चेंज होती है, लाइफ आगे बढ़ती है और हम बड़े हो गए अचानक से। बट बचपन की इतनी यादें हैं कि हमें पता है, बट वो दिल में है बहुत सारी, और बापा से रिलेटेड है because हर साल इज़ इम्पोर्टेंट, हर साल एक नई मेमोरी दे के जाता है। सो, वही मैं कहूँगी कि बापा मुझे याद है, हर साल के बापा याद है मुझे, मूर्तियाँ भी याद है हर साल की।
अच्छा, आप ये बताइए कि इस बार क्या विश मांग आपने मांगी, और डिप्लोमेटिक जवाब मत देना कि भाई ये विश पूरी हो।
ये डिप्लोमेटिक की बात ही नहीं है, बट सच में सच बोलो, विश मांगना ये हमें बचपन से सिखाया गया था, मम्मी पापा ने सिखाया कभी विश नहीं मांगते बापा से, बापा को thank you ही बोलो। आपको जिसके लिए बोलना है बोलो, वो आपके ऊपर है। आपको काम के लिए बोलना है, किसी इंसान के लिए बोलना है, प्रॉस्पेरिटी के लिए बोलना है, आप thank you बोलो, बस कुछ नहीं मांगो। ये है कि हमारे दिमाग में इतना हम कभी सच में नहीं मांगते बापा से, बोलते कि आपको जो देना है आप दोगे, जो मुझे है मुझे मिल ही जाएगा, हम यही सोचते।
कभी तो कुछ।